Hello friends, मैं हूं आपके सामने Gourav Miglani. इस वीडियो में जो टॉपिक अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं that is types of retailers. Topic बहुत ही शॉर्टकट में चलने वाला है, तो अगर आप डिटेल्स में ये टॉपिक देखना चाहते हैं तो मैंने आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है। तो types of retailers के टॉपिक को हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। वो रिटेलर्स जो ट्रैवलिंग करते रहते हैं, वो रिटेलर्स जिनके पास फिक्स्ड शॉप्स होती हैं। तो ट्रैवलिंग करने वाले रिटेलर्स में सबसे पहले जो रिटेलर्स होते हैं वो जो सब्जी बेचते हैं, फ्रूट्स बेचते हैं, गोलगप्पे वाले हो गए, चाट वाले हो गए, जो गली गली घूमते रहते हैं, ट्रैवलिंग करते रहते हैं। सेकंड, Cheap Jacks, ये वो रिटेलर्स होते हैं अगर इनको लगता है कि यहां पर सामान बेचना, कोई प्रोडक्ट बेचना यहां पर अभी ज्यादा बेनिफिट नहीं दे रहा, यहां पर प्रोडक्ट सेल नहीं हो रहा, ये उस जगह को छोड़ जाते हैं और दूसरी जगह पर जाकर अपने प्रोडक्ट को सेल करने लगते हैं। मतलब जहां पर भी हमें इनको लगता है कि अपॉर्चुनिटी खत्म हो गई है, प्रोडक्ट सेल नहीं हो रहा, उस जगह को ये छोड़ देते हैं। फिर है ये Pavement Traders. ये वो ट्रेडर्स होते हैं जो फुटपाथ पर या सड़क के किनारे आपको बैठे हुए मिल जाते हैं। इनके पास भी प्रोडक्ट आप जाकर खरीद सकते हैं बहुत आसानी से, इनके पास डिस्प्ले होती है, तो प्रोडक्ट खरीदने में आपको कोई भी मुश्किल नहीं होती। ये वीकली मार्केट ट्रेडर्स होते हैं। जैसे आपको सुना होगा कि Saturday market, Monday market, Tuesday market, हर हफ्ते के हर दिन मार्केट अलग अलग जगह पे लगी होती है। दिल्ली में चले जाइए, दिल्ली में सोम बाजार, मंगल बाजार, वीर बाजार, शुक्र बाजार, तो इसी तरह से ये वीकली मार्केट ट्रेडर्स होते हैं। हफ्ते के हर अलग अलग दिन अलग अलग जगह पर जाकर ये मार्केट लगाते हैं, वहीं पर अपने प्रोडक्ट बेचते हैं। तो ये वो ट्रेडर्स हुए, ये वो ये हमारे ये रिटेलर्स हुए जो डेफिनेटली ट्रेवलिंग करते रहते हैं। अब हम बात कर लेते हैं उन रिटेलर्स के बारे में जिनकी फिक्स्ड शॉप्स होती हैं। फिक्स्ड शॉप्स के अकॉर्डिंग हम रिटेलर्स को दो पार्ट्स में डिवाइड कर रहे हैं। सबसे पहले हमारे पास है स्मॉल स्केल, then है large scale retailers. Small scale retailers में सबसे पहले हमको मिलता है जनरल स्टोर। जनरल स्टोर की शॉप्स के ऊपर आपको डेली रूटीन के प्रोडक्ट खरीदने को मिल जाते हैं। जैसे डेली रूटीन में यूज होने वाले प्रोडक्ट, टूथपेस्ट, नमक हो गया, ब्रश हो गया, तो ये प्रोडक्ट आपको यहाँ पर खरीदने को मिल सकते हैं। प्राइसेस ज्यादा नहीं होते, घर के आसपास भी आपको दुकानें देखने को मिल जाती हैं। फिर है single product shop. Single product shops के अंदर क्या होता है, ये सिंगल ही प्रोडक्ट के अंदर काम करते हैं। जैसे अगर कोई बुक्स की शॉप है और वो भी स्पेशली बच्चों की बुक्स, तो वहां पर सिर्फ आपको बच्चों की बुक्स ही मिलने वाली है। मान लो कि कॉमिक्स की बुक्स है तो वहां पर सिर्फ आपको कॉमिक्स की बुक्स मिलने वाली है। तो ये सिंगल प्रोडक्ट में ही काम करते हैं। जबकि सिंगल लाइन स्टोर की सबसे खास बात क्या होती है कि अगर ये सिंगल लाइन में काम कर रहे हैं तो उससे रिलेटेड सारी चीजें आपको वहां मिलने वाली है। मान लो कोई गारमेंट्स की शॉप है तो गारमेंट की शॉप के ऊपर आपको छोटे बच्चे, बड़ों के, बुजुर्ग के, सारी एज ग्रुप के आपके कपड़े वहां पर अवेलेबल होने वाली है। मान लो कोई बुक्स की शॉप है तो बुक्स हर क्वालिटी की, हर तरह की आपको वहां पर अवेलेबल होने वाली है। स्टडीज की, स्टडी ना होने वाली, कॉमिक्स, सारी बुक्स आपको वहां पर अवेलेबल होने वाली है। तो सिंगल लाइन स्टोर की सबसे खास बात यह होती है कि एक सिंगल लाइन में वो लोग काम करते हैं।
फिर आगे है Wooden Stalls. आपने देखा होगा कि घर के आसपास, बस स्टैंड के पास, रेलवे स्टेशन के पास कुछ लोग लकड़ी के खोखे या स्टील के या लोहे के कुछ दुकानें बनाकर बैठे होते हैं। जैसे आपने कुछ दूध वालों के बूथ देखे होंगे, वीटा के बूथ, अमूल के बूथ। तो जो ऐसी ही छोटी छोटी दुकानें गोल या रेक्टेंगुलर शेप में या चौरस बनी होती है, ये वही दुकानें होती है Wooden Stalls. तो इनके पास भी आप डेली रूटीन की चीजें जैसे दूध है, दही है, मक्खन है, घी है, ये चीजें आप इनके पास से परचेज कर सकते हो। फिर है हमारे पास इंफीरियर गुड्स शॉप्स। ये वो शॉप्स होती हैं जिनके पास सेकंड हैंड गुड्स अवेलेबल होती हैं। सेकंड हैंड गुड्स कौन परचेज करता है? जिनकी फाइनेंशियल कंडीशन ज्यादा अच्छी नहीं होती है, तो इनके पास वो प्रोडक्ट मिल जाते हैं जो सेकंड हैंड होते हैं। अब हम चलते हैं large scale retailers की ओर। large scale retailers में सबसे पहले हमारे पास आ रहा है डिपार्टमेंटल स्टोर। डिपार्टमेंटल स्टोर का जो मैनेजमेंट होता है, जो ऑपरेशन होता है, वो एक ही पर्सन के अंडर में होता है। मान लीजिए एक बहुत बड़ी बिल्डिंग है, उस बिल्डिंग को इन्होंने डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट में डिवाइड कर दिया। पहले डिपार्टमेंट के अंदर आपको बर्तन, दूसरे डिपार्टमेंट में शूज, तीसरे डिपार्टमेंट में कपड़े, चौथे डिपार्टमेंट में बुक्स, पांचवें डिपार्टमेंट में कुछ और, छठे डिपार्टमेंट में कुछ और। तो इसी तरह से ये सारे डिपार्टमेंट आपस में कनेक्ट रहते हैं। तो डिपार्टमेंटल स्टोर का जो ऑपरेशन होता है, जो ऑपरेट करने वाला होता है, वो एक ही मैनेजमेंट के अंडर में होता है। तो डिपार्टमेंटल स्टोर का जब भी आप टॉपिक स्टडी करोगे, इसमें आपको इसका ओरिजिन, फीचर्स, एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस, इसका एस्टेब्लिशमेंट कैसे होता है, ये सब स्टडी करने को मिलने वाला है। मतलब ये वन से लेके जो सिक्स तक के टॉपिक है, इन सारे टॉपिक्स में कॉमन बातें आपको स्टडी करने को मिलेंगी। इनके फीचर्स क्या है, ओरिजिन क्या है, मतलब ये कॉन्सेप्ट कहां से आया, फिर एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस, एस्टेब्लिशमेंट। तो ये सारे टॉपिक्स के अंदर आपको एक बातें स्टडी करने को मिलने वाली हैं। डिपार्टमेंटल स्टोर के बाद हमको स्टडी करने को मिल रहा है Super Bazar. Super Bazar के अंदर आपको प्रोडक्ट काफी हाई क्वालिटी की मिलती है। हाई क्वालिटी मतलब बेस्ट क्वालिटी के प्रोडक्ट खरीदने को मिलते हैं। ये Super Bazar वहां पे खुले होते हैं जहां पर काफी फाइनेंशियली साउंड टाइप के पीपल रहते हैं, अमीर घराने के लोग रहते हैं, आसानी से काफी अच्छी पेइंग कैपेसिटी होती है, काफी अच्छा पैसा वो लोग खर्च कर सकते हैं। तो Super Bazar और डिपार्टमेंटल स्टोर लगभग मिलते जुलते हैं, पर डिफरेंस कहाँ है? Super Bazar के अंदर प्रोडक्ट काफी अच्छी क्वालिटी के और महंगे होते हैं। इसके बाद आपको Malls का टॉपिक स्टडी करने को मिलेगा। Malls में क्या होता है? Malls में काफी सारी दुकानें एक ही छत के अंदर बनी होती हैं, एक ही छत के अंडर में काफी सारी दुकानें बनी हुई हैं। हर दुकान का मालिक अलग होता है। एक दुकान का मालिक कपड़े बेच रहा है, दूसरे दुकान का मालिक बर्तन बेच रहा है, तीसरे दुकान का मालिक जूते बेच रहा है। तो कोई भी मॉल में जब खरीदने के लिए जाएगा तो वो एक दुकान पे भी खरीद सकता है, फिर दूसरी दुकान पर, तीसरी दुकान पर तीसरा प्रोडक्ट। तो प्रोडक्ट खरीदना आसान होता है, कंज्यूमर को एक ही जगह पर प्रोडक्ट खरीदने को मिल जाते हैं। डिपार्टमेंटल स्टोर में तो मालिक एक है, पूरी जितनी भी दुकानें हैं सबका मालिक एक है, जितने भी डिपार्टमेंट है डिपार्टमेंटल स्टोर में मालिक एक है। पर यहां पर Malls के अंदर दुकानें अलग अलग, प्रोडक्ट अलग अलग, हर दुकान का मालिक भी अलग अलग।
आगे बात करें चेन स्टोर। चेन स्टोर के अंदर जैसे आपको देखने को मिलता है रिबोक का शोरूम है, सभी रिबोक के शोरूम की डेकोरेशन सेम मिलने वाली है। बाटा के शोरूम है, सबकी डेकोरेशन सेम, सबके पास product same, quality same, prices same मिलने वाले हैं। तो चेन स्टोर के अंदर क्या होता है, मेन हेड ऑफिस से कंट्रोल चलता है। तो चेन स्टोर की सबसे खास बात क्या होती है, प्रोडक्ट अच्छी क्वालिटी के होते हैं, सेम प्राइसेस के होते हैं, सेम क्वालिटी के होते हैं, सेम साइजेस के होते हैं, सेम उनका रिदम होता है, व्हाटएवर जो भी है, ऑपरेशन एक ही जगह से। उनकी आप डेकोरेशन भी देखोगे सारी शॉप्स की एक जैसी होती है। तो चेन स्टोर का टॉपिक भी आपको जब स्टडी करने को मिलेगा तो आप इसमें भी वही देखेंगे, ओरिजिन क्या है, एस्टेब्लिशमेंट, फीचर्स, एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस। फिर आपको स्टडी करने को मिलेगा Mail Order Business. जैसे आप ऑनलाइन कुछ परचेज करते हो, इसी तरह से टॉपिक आपको Mail Order Business में स्टडी करने को मिलेगा। सारी सेल परचेज, मतलब आप प्रोडक्ट को ऑर्डर दोगे मेल के थ्रू, प्रोडक्ट आएगा पोस्टल ऑफिस के थ्रू, आप पेमेंट भी उसी टाइम करने वाले हो। तो Mail Order Business जब आप टॉपिक स्टडी करो करने को मिलेगा आपको, तो आप देखना कि जैसे आप ऑनलाइन परचेसिंग करते हो वैसा ही ये टॉपिक है। तो ये कॉन्सेप्ट कहीं ना कहीं अमेरिका से ही स्टार्ट हुआ था, तो इस टॉपिक में भी वही सेम बातें स्टडी करने को मिलने वाली हैं। लास्ट आपको स्टडी करने को मिलेगा consumers cooperative society, sorry consumers cooperative stores. Consumer cooperative store कौन बनाता है? कुछ कंज्यूमर्स मिलकर बनाते हैं ताकि मिडल मैन के रोल को खत्म किया जा सके। जो प्रॉफिट wholesaler या retailer के पास चला जाता है वो प्रॉफिट अब कंज्यूमर्स को मिलना स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि कंज्यूमर डायरेक्टली प्रोडक्ट कहां से परचेज करते हैं? प्रोड्यूसर से, मैन्युफैक्चरर से डायरेक्ट परचेज कर लेते हैं। क्योंकि retailer से परचेज करेंगे तो retailer भी तो प्रॉफिट लेने वाला है, और retailer भी कहां से प्रोडक्ट लेकर आता होगा? wholesaler से। wholesaler कहां से? मैन्युफैक्चरर से। तो अब क्या हुआ, कुछ कंज्यूमर्स ने मिलकर एक सोसाइटी बना ली, एक स्टोर बना लिया, मिलकर आपस में खुद के बेनिफिट के लिए काम करने लगे। उन्होंने प्रोडक्ट डायरेक्टली कहां से खरीद लिया? मैन्युफैक्चरर से खरीद लिया। जो प्रॉफिट wholesaler और retailer को मिलने वाला था वो प्रॉफिट अभी कंज्यूमर्स को खुद मिलने वाला है। तो कंज्यूमर कोऑपरेटिव स्टोर्स के अंदर डेफिनेटली कुछ कंज्यूमर्स मिलकर स्टोर बनाते हैं, प्रॉफिट होता है तो आपस में बांट लेते हैं। तो ये था सिंपल सा टॉपिक।